दोस्तों, अगर आप यूज करते हैं vivo t2x 5g का फ़ोन तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने vivo t2x 5g के फ़ोन में किसी भी ऐप को हाइड कैसे करेंगे और जिस ऐप को हाइड करते हैं उसको आप ओपन कैसे करेंगे। सबसे पहले आपको सेटिंग ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे थोड़ा नीचे आना है, एक ऑप्शन मिलेगा सिक्योरिटी का, आपको इस पर क्लिक करना है। सिक्योरिटी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे थोड़ा नीचे आएंगे, प्राइवेसी ऐप इंक्रिप्शन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अपना पासवर्ड बना लेना है, पासवर्ड अगर बनाए हैं तो इंटर कर देना है। इसके बाद आपके स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब यहीं पर दोस्तों आप लोग प्राइवेसी पासवर्ड डिसेबल कर सकते हैं, मॉडिफाई प्राइवेसी पासवर्ड पर क्लिक करके पासवर्ड चेंज कर सकते हैं और नीचे हाइड ऐप पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग आपको ज़रूर करनी है, जैसे कि व्यू हिडन ऐप, इसको ऑन करना है, वेरीफाई प्राइवेसी पासवर्ड इसको भी ऑन कर देना है, ताकि हाइड एप्लीकेशन को कोई ओपन करे तो पासवर्ड पहले इंटर करे, इसके बाद ही ओपन कर सके। अब इसके बाद जिस भी एप्लीकेशन को आप हाइड करना चाहते हैं यहाँ से ऑन कर दीजिए, ये एप्लीकेशन हाइड हो जाएंगे। यहाँ आप देख सकते हैं जितने एप्लीकेशन को हमने हाइड किया वो सारे एप्लीकेशन यहाँ पे आपको कहीं भी नज़र नहीं आएंगे। हाइड एप्लीकेशन को ओपन करने के लिए दो फिंगर एक साथ नीचे से ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे, पासवर्ड इंटर करेंगे जो बनाए हैं। इसके बाद आपकी स्क्रीन पे हाइड एप्लीकेशन दिख जाते हैं।